नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GK FLASHON में। दृष्टि द विजन की NCERT थ्रू क्वेश्चन हम कर रहे हैं भारत एवं विश्व का भूगोल, जिसमें आप कक्षा छः से बारह तक की पुरानी नई सारी NCERT को कवर कर रहे हैं, वो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से, और उनको काफ़ी व्याख्या पढ़कर आपका एक भी चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ सकता। अभी तक कक्षा छः के हमने पाँच चैप्टर कर लिया, आज हम छठा चैप्टर करेंगे हमारा पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूप। तो ये चैप्टर हम स्टार्ट करने वाले हैं। और आप एक बात ध्यान रखिए कि आप डेली ये दस दस क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, इससे आपको अभी ये लग रहा होगा कि काफ़ी कम पढ़ रहे हैं, लेकिन कुछ ही टाइम बाद आपका ये पूरा NCERT कवर होने के बाद आपका भूगोल से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी के विभिन्न स्थल रूपों, उदाहरण पर्वत है, घाटी, पठार एवं मैदानों का निर्माण किन प्रक्रियाओं के परिणाम स्वरूप हुआ है? तो ये पृथ्वी के जितने भी स्थल रूप हैं वो उदाहरण भी बताए गए हैं, पर्वत, घाटी, पठार, मैदान, इन सब का निर्माण किन प्रक्रियाओं के परिणाम स्वरूप हुआ है? तो वो प्रक्रियाएं हैं आंतरिक एवं बाह्य प्रक्रियाएं। तो ये दोनों ही तरीके की प्रक्रियाएं हैं जिससे पृथ्वी के स्थल रूपों का निर्माण हुआ है। पढ़ते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या दे रखी है, विभिन्न प्रकार के स्थल रूपों का निर्माण दो प्रक्रियाओं से होता है। प्रथम या आंतरिक प्रक्रिया के कारण बहुत से स्थान पर पृथ्वी की सतह कहीं पर ऊपर उठ जाती है तो कहीं धंस जाती है। दूसरी या बाह्य प्रक्रिया जिसे कहते हैं स्थल के लगातार बनने या टूटने की प्रक्रिया है। करते हैं हमारा next question, question number two. निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सत्य हैं? पृथ्वी की सतह के टूटकर घिस जाने को अपरदन कहते हैं, बिल्कुल सही बात है। दूसरा कथन है पृथ्वी की नई सतहों के निर्माण की प्रक्रिया को निक्षेपण कहते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। तो हमारा आंसर हो जाएगा सी, एक और दो दोनों। पढ़ते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या दे रखी है, कथन एक और दो दोनों सही हैं। पृथ्वी की सतह के टूटकर घिस जाने को अपरदन कहते हैं। अपरदन की क्रिया के द्वारा सतह नीची हो जाती है तथा निक्षेपण की प्रक्रिया के द्वारा इनका फिर से निर्माण होता है। ये दोनों प्रक्रियाएं बहते हुए जल, वायु तथा बर्फ के द्वारा होती हैं। पढ़ते हैं हमारा next question, question number three. विश्व की सबसे पुरानी बलित पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो विश्व की सबसे पुरानी बलित पर्वत श्रृंखला है अरावली पर्वत। तो ये इसकी व्याख्या दे रखी है, भारत की अरावली पर्वत श्रृंखला विश्व की सबसे पुरानी बलित पर्वत श्रृंखला है। अपरदन की प्रक्रिया के दौरान यह श्रृंखला घिस गई है। उत्तर अमेरिका के अपलेशियन तथा रूस के यूराल पर्वत गोलाकार दिखाई देते हैं एवं इनकी ऊंचाई कम है। ये बहुत पुराने बलित पर्वत हैं। भारत का हिमालय भी बलित पर्वत का उदाहरण है। तो ये हमने इससे सारे पर्वतों की थोड़ी डिटेल जान ली है। पढ़ते हैं हमारा next question, question number four. नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। जिन पर्वतों पर हमेशा जमी रहने वाली बर्फ की नदियां होती हैं उन्हें हिमानी कहते हैं, बिल्कुल सही है। दूसरा कथन दिया है, पर्वतों के एक रेखा क्रम में व्यवस्थित होने को श्रृंखला कहा जाता है, बिल्कुल सही है। तो हमारा आंसर हो जाएगा सी, एक और दो दोनों। देखते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या दे रखी है इसकी सी, उपयुक्त दोनों कथन सत्य हैं।
पर हमेशा जमी रहने वाली पर्वतों पर, कुछ पर्वतों पर, सारे पर्वतों पर हमेशा बर्फ जमी नहीं रहती है, लेकिन कुछ पर्वतों पर हमेशा जमी रहने वाली बर्फ की नदियां होती हैं, उन्हें हिमानी कहा जाता है। कुछ ऐसे भी पर्वत हैं जो समुद्र के भीतर हैं, जिन्हें हम देख नहीं सकते। अगला पॉइंट दिया है, पर्वत एक रेखा क्रम में भी व्यवस्थित हो सकते हैं जिसे श्रृंखला कहा जाता है। बहुत से पर्वतीय तंत्र समानांतर श्रृंखलाओं के क्रम में होते हैं, जैसे कि हिमालय, आल्प्स, एंडीज पर्वत श्रृंखलाएं। पढ़ते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव। जिन पर्वतों की सतह ऊबड़ खाबड़ तथा शिखर शंक्वाकार होती है, ऐसे पर्वतों को क्या कहा जाता है? ऐसे पर्वतों को कहा जाता है वलित पर्वत। तो हमारा आंसर हो जाएगा ए। पढ़ते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या दे रखी है, जिन पर्वतों की सतह ऊबड़ खाबड़ तथा शिखर शंक्वाकार होते हैं उन्हें वलित पर्वत कहते हैं। हिमालय तथा आल्प्स वलित पर्वत के ही उदाहरण हैं। पढ़ते हैं हमारा next question, question number six. Question six दिया गया है, नीचे दिए गए युग्मों में से कौन सा या कौन से सुमेलित हैं? तो हमको बताना है इनमें से कौन से सुमेलित हैं। यूराल पर्वत क्या है? ज्वालामुखी पर्वत है? नहीं, गलत हो गया ये। वॉसजेस पर्वत क्या है? भ्रंशोत पर्वत है, ये बिल्कुल सही है। माउंट किलिमंजारो ये ज्वालामुखी पर्वत है, बिल्कुल सही है ये भी। फ्यूजियामा पर्वत ये भी ज्वालामुखी पर्वत है, इसलिए इसका वलित पर्वत होना जो बताया है ये गलत है। तो हमारा आंसर हो जाएगा दो और तीन सही है, इसका आंसर हो जाएगा बी। पढ़ते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या दे रखी है, उत्तर अमेरिका का अपलेशियन तथा रूस का यूराल पर्वत, ये दोनों की दोनों अपलेशियन और यूराल पर्वत गोलाकार दिखाई देते हैं तथा इनकी ऊंचाई बहुत कम है। ये बहुत पुराने वलित पर्वत हैं। तो यहाँ से पता पड़ गया ये दोनों कैसे हैं, वलित पर्वत, एक तो अपलेशियन और एक यूराल पर्वत। जब कोई बहुत बड़ा भाग टूट जाता है तथा ऊर्ध्वाधर रूप से विस्थापित हो जाता है तब भ्रंशोत्थ पर्वतों का निर्माण होता है। ऊपर उठे हुए खंड को उत्खंड यानी हॉर्स्ट इंग्लिश में तथा नीचे धंसे हुए खंडों को द्रोणिका भ्रंश इंग्लिश में बोलेंगे ग्रावेन कहा जाता है। यूरोप की राइन घाटी तथा वॉसजेस, जिसको बोलते हैं वॉसजेस पर्वत, इसी तरह के पर्वत तंत्र के उदाहरण हैं। पढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट दिया है, अफ्रीका का माउंट किलिमंजारो पर्वत तथा जापान का फ्यूजियामा पर्वत, दोनों के दोनों ज्वालामुखी पर्वत के उदाहरण हैं। ज्वालामुखी पर्वतों का निर्माण ज्वालामुखी प्रक्रियाओं के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मोनाकी पर्वत किस महासागर में अवस्थित है? तो मोनाकी पर्वत प्रशांत महासागर में अवस्थित है। इसकी व्याख्या पढ़ेंगे। प्रशांत महासागर में स्थित मोनाकी पर्वत हवाई द्वीप जिसको बोलते हैं, सागर की सतह के नीचे स्थित है। इसकी ऊंचाई 10,205 मीटर माउंट एवरेस्ट से भी अधिक है। अब ये ऊंचाई बताई गई है, यानी क्या है ये, ये थोड़ी है कि जमीन से ऊपर है, ये समुद्र के अंदर इसकी ऊंचाई बताई गई है। ठीक है, तो पढ़ते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो आप सबको पता होगा विश्व का सबसे ऊंचा पठार है तिब्बत का पठार। पढ़ते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या दे रखी है, तिब्बत का पठार विश्व का सबसे ऊंचा पठार है, जिसकी ऊंचाई माध्य समुद्र तल से चार हज़ार से छः हज़ार मीटर तक है। पठार आसपास के क्षेत्रों से अधिक उठा हुआ होता है तथा इसका ऊपरी भाग मेज के समान सपाट होता है। इसी में पठार की ऊंचाई प्राय कुछ सौ मीटर से लेकर कई हजार मीटर तक हो सकती है, कुछ सौ मीटर से कई हजार मीटर तक। पर्वतों की तरह पठार भी नए या पुराने हो सकते हैं। भारत में दक्कन का पठार पुराने पठारों में से एक है। नेक्स्ट पॉइंट दिया है, केन्या, तंजानिया तथा युगांडा का पूर्वी अफ्रीकी पठार एवं ऑस्ट्रेलिया का पश्चिमी पठार इस प्रकार के उदाहरण हैं। अगला पॉइंट दिया है, अफ्रीका का पठार सोना एवं हीरों के खनन के लिए प्रसिद्ध है। भारत में छोटा नागपुर के पठार में लोहा, कोयला तथा मैंगनीज बहुत बड़े मात्रा में, यानी कि उसके बहुत बड़े भंडार पाए जाते हैं। पढ़ते हैं next question, question number nine, मैदानों के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला पॉइंट है, अधिकांश मैदान मुख्य नदियों तथा उसकी सहायक नदियों के कारण बने हैं, ये बिल्कुल सही है। अगला आप कथन पढ़ेंगे, मैदान विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाले भाग होते हैं। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? दोनों के दोनों सही है, आंसर हो जाएगा हमारा सी। पढ़ते हैं इसकी व्याख्या। व्याख्या दे रखी है, मैदान समतल भूमि के बहुत बड़े भाग होते हैं, वे सामान्यतः माध्य समुद्र तल से 200 मीटर से अधिक ऊंचे नहीं होते। अगला पॉइंट दिया है इसमें, अधिकांश मैदान मुख्य नदियों तथा उनकी सहायक नदियों के द्वारा बने हैं। नदियां पर्वतों के ढालों पर नीचे की ओर बहती हैं तथा उन्हें अपरदित कर देती हैं। वे अपरदित पदार्थों को अपने साथ आगे की ओर ले जाती हैं। अपने साथ ढोए जाने वाले पदार्थों जैसे कि बालू तथा सिल्ट को वे घाटियों में निक्षेपित कर देती हैं। इन्हीं निक्षेपों से मैदानों का निर्माण होता है। पढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट दिया है, सामान्यतः मैदान अधिक उपजाऊ होते हैं तथा यहाँ आवास एवं परिवहन के साधनों का निर्माण करना आसान होता है, इसलिए मैदान विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले भाग होते हैं। तो आज हमारा पार्ट छः खत्म हो गया। अगला हमारा चैप्टर है हमारा देश भारत। तो ये इसका हम पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, जिससे आज की वीडियो के हमारे दस क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है, भारत की मुख्य भूमि का विस्तार दक्षिण से उत्तर की ओर किन अक्षांशों के मध्य है? तो दक्षिण से उत्तर की ओर दे रखा है, हमारा भारत है इस जगह, इस लोकेशन में। ये जो मैंने बनाया ये पूरा हमारी अर्थ का ग्लोब है। तो भारत इस लोकेशन में कहीं पे, तो ये जो विषुवत रेखा है जीरो डिग्री पर, ये इससे अगर ऊपर की ओर जाएंगे तो उत्तर होगा। तो भले ही ये कह रहा है कि दक्षिण से उत्तर की ओर, लेकिन यहाँ पर ये विषुवत रेखा से ऊपर है, तो दोनों ही अक्षांश कहाँ होंगे? उत्तर में होंगे। तो हमारा आंसर है पहला, भारत जो है उसकी मुख्य भूमि का विस्तार आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर की ओर है। व्याख्या में दे रखा है भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है।
भारत की मुख्य भूमि का विस्तार आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांशों के बीच है। तो ये देखिए, जो जीरो डिग्री से ऊपर का होता है वो होता है उत्तरी गोलार्ध। ये पूरा हमारा क्या है, उत्तरी गोलार्ध। और जीरो डिग्री से नीचे वाला ये है हमारा दक्षिणी गोलार्ध। तो हमारा भारत कहाँ है, उत्तरी गोलार्ध में। तो आज की वीडियो से बस इतने ही क्वेश्चन। मिलते हैं आपसे कल अगले दिन, तब तक के लिए धन्यवाद।